तो आ गए आप, कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं suman Aswal, आप देख रहे हैं S S a magician YouTube channel. तो दोस्तों आज आपके लिए बहुत ही मज़ेदार और शानदार कार्ड की मैजिक ट्रिक लेके आया हूं। तो आप वीडियो पे शुरू से लेकर एंड तक बने रहें, तभी आपको ये कार्ड ट्रिक जो है समझ में आने वाली है। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक S S A magician YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे व्हाइट कर दें और बेल आइकन को ब्लैक कर दें। दोस्तों इससे होगा क्या, मैं इस चैनल पे रोज आपके लिए नई नई मैजिक ट्रिक लेके आता रहता हूं, तो आप तक उनका नोटिफिकेशन आएगा, सबसे पहले आप उन्हें सीख पाएंगे एंड जान पाएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना के आपको बोर शुरू करते हैं जादू का स्टोर। सो दोस्तों मैजिक को स्टार्ट करने के लिए मैं लेके आ चुका हूं आपको अपने टेबल पे, ठीक है दोस्तों। तो अभी इस टेबल पे आप लोग देख सकते हो मेरे पास दो पैटिक्सन हैं जिन पे मैंने कार्ड के नाम लिखे हुए हैं। मैजिक स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे मैंने रख दिए हैं आप लोगों के सामने, ठीक है। यहाँ पे कुछ कार्ड्स के नाम हैं मेरे पास जो कि मैंने लिखे हुए हैं, बट वो आपको अभी शो नहीं होंगे। मैजिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप बने रहें, ठीक है। अब मेरे पास है एक डेक ऑफ कार्ड जो कि एकदम रैंडम है, नॉर्मल है। आप लोग यहाँ पे इस डेक ऑफ कार्ड को आसानी से देख सकते हो कि इसमें कोई भी गेमिंग कार्ड कुछ भी नहीं है, ये एकदम नॉर्मल कार्ड है, ठीक है दोस्तों। अब नॉर्मल कार्ड है, आपको दिखा देता हूँ एक बार दोबारा। यहाँ पे देखो, आप ये ना सोचें कि कोई गेमिंग कार्ड यूज कर रहा हूँ या ऐसा वगैरह, तो सब नॉर्मल कार्ड है, नॉर्मल डेक ऑफ मेरे पास है। अभी क्या करते हैं, मेरे साथ मेरा भाई है इस मैजिक को आप लोगों को दिखाने के लिए। तो हम क्या करते हैं, पहले पीस भी मार लेते हैं ना, कहीं आपको लगे कि कोई चीटिंग है तो इसमें एक कट भी मार देते हैं ताकि आपका डाउट भी क्लियर हो जाए, है ना दोस्तों। तो सबसे पहले कट मार देते हैं। तो हमने कट भी यहाँ पे मार दी है अच्छे से आप लोगों के सामने। अब मैं क्या करूँगा, कार्ड को ऐसे एक एक करके नीचे ड्रॉप करूंगा और मेरा भाई मुझे स्टॉप बोलेगा जहां उसका मन करेगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
स्टॉप।
स्टॉप। तो और आगे जाना चाहोगे?
हाँ।
आगे जाना चाहोगे, है ना?
स्टॉप।
स्टॉप। तो और आगे जाना चाहोगे, एक बार सोच लो, कहीं आगे जाना चाहोगे बाद में बोलोगे कि यार मैंने और आगे जाना था, कैसे हो गया। और आगे जाना चाहोगे एक बार?
हाँ।
ठीक है,
स्टॉप।
ओके। तो यहाँ पे फाइनल है, फाइनल लॉक कर दूं यहाँ पे।
जी। जी। जी।
तो दोस्तों भाई ने यहाँ पे लास्ट में स्टॉप बोल दिया है और आप लोग ये कार्ड जो है ये भाई का है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो कार्ड है ये है भाई का चॉइस किया हुआ कार्ड, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अपने इस पार्टीशन को उठाते हैं, ये जो पार्टीशन है इसको उठाते हैं और इस कार्ड के ऊपर रखते हैं। देखो कार्ड के ऊपर रख रहा हूँ, ठीक है, आप लोगों के सामने कार्ड के ऊपर मैंने रख दिया है, कोई चीटिंग नहीं होगी, कुछ नहीं होगी। अब क्या करते हैं, इस डेक ऑफ कार्ड को लेते हैं, ये जो मेरे हाथ पे बची हुई है आप लोग देख सकते हो, इसको लेते हैं इसके ऊपर रख देते हैं कुछ इस प्रकार से, अभी देख सकते हो। तो अब क्या करते हैं, इस डेक ऑफ कार्ड को दोबारा हाथ पे लेते हैं, ठीक है। अभी मैं दोबारा कार्ड नीचे डालूंगा, आपका जहां पे मन करे वहां पे स्टॉप बोल देना।
जी।
वन
स्टॉप।
और आगे जाना चाहोगे
एक बार।
तो बताना, स्टॉप बोलना दोबारा।
जी। स्टॉप।
फाइनल लॉक कर दूं यहाँ पे?
जी। जी।
ओके, तो दोस्तों यहाँ पे फाइनल बोला है, यहाँ पे लॉक करने के लिए बोला है। अब मेरा जो दूसरा प्रेडिक्शन है वो यहाँ पे रख देता हूँ। ध्यान रखना यहाँ पे स्टॉप बोला था, ये कार्ड आपका है और मेरा जो प्रेडिक्शन है उसको उठाता हूँ और यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है।
जी।
अब क्या करते हैं, इस डेक को जो बची है इसको भी यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। अब इन्होंने स्टॉप बोला है अपनी मर्जी से और मैंने जो अपना प्रेडिक्शन है वो रखा है इनके स्टॉप बोलने पे, ठीक है। अभी क्या करेंगे, इन कार्ड को देखेंगे पर आप लोगों के सामने। अभी मैं डेक ऑफ कार्ड को ऐसे उल्टा कर देता हूं और यहाँ पे फैला देता हूं। तो देखो मेरा प्रेडिक्शन आपको दिख रहा होगा, आप यहाँ पे ध्यान दें, मेरे प्रेडिक्शन पे ध्यान दें, जहां जहां आपको पर्ची दिख रही है वहां वहां ध्यान दें, ठीक है। कोई चीटिंग नहीं करूंगा। आप लोगों के सामने यहाँ पे देख सकते हो ये जो कार्ड है यहाँ पे आप लोग देखो क्या लिखा हुआ है, एट ऑफ हार्ट्स। तो यहाँ पे आप लोग देखो एट ऑफ हार्ट्स इसी, इसी के साथ बाहर आ गया है, एट ऑफ हार्ट्स। अब जो हमारा दूसरा प्रेडिक्शन है वो है टेन ऑफ क्लब्स, ठीक है, टेन ऑफ क्लब्स। तो यहां पे आप लोग देखो टेन ऑफ क्लब्स, यहां पे आप लोग देख सकते हो टेन ऑफ क्लब्स, ठीक है। तो बाकी डेक को अभी बंद कर देते हैं। तो आप इन दोनों प्रेडिक्शन को देखो सही आए हैं या नहीं, यहां पे देख सकते हो आप लोग, eight of hearts, eight of hearts, ten of clubs, ten of clubs. अब इसने इन्होंने स्टॉप अपनी मर्जी से बोला और मुझे नहीं पता था कि कौन सा कार्ड है, फिर भी मेरे जो पहले के लिखे हुए प्रेडिक्शन थे उनके ही कहने पे जो है कार्ड आ गए हैं, जबकि ये प्रेडिक्शन मैंने आप लोगों के सामने पहले ही ऐसे उल्टे रखे थे, ठीक है दोस्तों। अभी आप लोग देख सकते हो सेम टू सेम कार्ड जो है इन्होंने चॉइस किए हैं हमारी मैजिक के पावर के कारण, ठीक है। देख सकते हो eight of hearts, eight of hearts, ten of clubs, ten of clubs. तो दोस्तों कैसे हुआ ये मैजिक, तो आपको भी अभी सिखाने वाला हूं एंड बताने वाला हूं कि इस मैजिक को आप कैसे कर सकते हो और मैंने कैसे किया, कैसे आप किसी को भी चॉइस करवा सकते हो सेम यही कार्ड जो आपके प्रेडिक्शन में लिखे हुए होंगे। तो दोस्तों वीडियो पे बने रहे। अगर आपने अभी तक s s a magician channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों बिना कि आपको बोर शुरू करते हैं मैजिक ट्रिक का स्टोर। सो एवरीवन, इसकी जो ट्रिक है वो काफ़ी मज़ेदार है और काफ़ी शानदार है। सबसे पहले इसके लिए आपको दो इन्वेलप बना लेने हैं, दो प्रेडिक्शन बना लेने हैं अपने। अब वो प्रेडिक्शन जो है कार्ड के बराबर ही होने चाहिए, ठीक है, कार्ड के बराबर ही होने चाहिए, बड़े आपको नहीं बनाने हैं क्योंकि आपको ये गड्डी में मिक्स करने हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको जो मन करे आपको वो कार्ड यहाँ पे लिख देना है जो आपको कार्ड अच्छा लगता है, ठीक है। इसमें कोई वो नहीं है कि वही कार्ड लिखने हैं। तो मैंने लिखा है eight of hearts, ten of clubs, ठीक है, eight of hearts and ten of clubs मैंने लिखा हुआ है। तो आपने दो कार्डों के नाम इन दो पर्चियों पे लिख देने हैं, उसके बाद इनको उल्टा रख देना है।
ऐसे रख देना है, ठीक है। अब गड्डी में क्या गेम होगा, ये गड्डी तो एकदम नॉर्मल होगी, कोई चीटिंग वाली डेक आप यूज नहीं करेंगे, कोई ट्रिक वाली डेक आप यूज नहीं करेंगे, ये एकदम रैंडम डेक होगी, इसमें कोई भी गेमिंग कार्ड नहीं होगा। बट आपको ये गेमिंग करना कैसे है, सबसे पहले आपने जो यहाँ पे लिखा है एट ऑफ हार्ट्स, आपको ढूंढना है गड्डी में एट ऑफ हार्ट्स, ठीक है। तो एट ऑफ हार्ट्स आपको ढूंढना है, जैसे मैं ढूंढ रहा हूं। तो आपको एक बार एट ऑफ हार्ट्स डेक से बाहर कर देना है, अभी मिल नहीं रहा है मेरे को एट ऑफ हार्ट्स। तो ये रहा हमारा एक कार्ड एट ऑफ हार्ट्स। ये सब सेटिंग आपको मैजिक दिखाने से पहले कर देनी है। अब दूसरा कार्ड आपको ढूंढना है टेन ऑफ क्लब्स, ठीक है। तो टेन ऑफ क्लब्स भी हम ढूंढ लेते हैं, पर यह सब सेटिंग आपको मैजिक दिखाने से पहले रेडी करके रखनी है, ठीक है दोस्तों। तो टेन ऑफ क्लब्स एक बार ढूंढ लेते हैं, ये रहा टेन ऑफ क्लब्स, ठीक है दोस्तों। अब हमें दोनों कार्ड मिल गए हैं, जो हमने लिखे हुए हैं वो हमें दोनों कार्ड यहाँ पे मिल गए हैं। तो अब क्या करना है आपको, एट ऑफ हार्ट्स सबसे ऊपर रहेगा, या कोई भी कार्ड या टेन ऑफ क्लब्स भी सबसे ऊपर रख सकते हो। ये जो कार्ड है जो पर्ची पे लिखे हुए हैं एट ऑफ क्या है, एट ऑफ हार्ट्स, ठीक है। तो अगर आपको एट ऑफ हार्ट्स और टेन ऑफ क्लब्स दोनों कार्ड आपके पास हैं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एट ऑफ हार्ट्स को नीचे भी रख सकते हैं, सबसे नीचे देखो एट ऑफ हार्ट्स सबसे नीचे है, ठीक है। अब टेन ऑफ क्लब्स सबसे ऊपर है, तो ये दोनों कार्ड आपको ऐसे सेट कर देने हैं, एक सबसे नीचे एक सबसे ऊपर। अब ध्यान रखने वाली बात ये होगी कि हमने जो नीचे कार्ड रखा हुआ है, हमें ध्यान रखना है कि हमारी पर्ची पे, हमारी पर्ची तो ऐसी उल्टी रहेगी दर्शक के सामने, तो हमें ध्यान रखना है कि कौन सी पर्ची कौन सी वाली है। तो हमने जो नीचे रखा हुआ है एट ऑफ हार्ट्स, उसकी पर्ची हमें पहले यूज करनी है, एट ऑफ हार्ट्स की ये पर्ची हमें पहले यूज करनी है, ठीक है। तो हमारी ये इस साइड में है, ये आपको ध्यान रखना है। अब आप किसी भी दर्शक को बुलाइए, दिखाइए, नॉर्मल डेक ऑफ कार्ड है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और ध्यान रखना कि ये कार्ड इधर उधर ना जाए, एक नीचे का और एक ऊपर का, ये कार्ड आपकी जगह से हिलने नहीं चाहिए। अब आपको अगर कट भी मारना है, सफल भी करने हैं, तो आपको कुछ इस प्रकार से करने हैं कि आपके जो कार्ड है वो कहीं ना जाए, ठीक है। जैसे एट ऑफ हार्ट्स हमारा सबसे नीचे है, तो हमारे, हमें सबसे पहले एट ऑफ हार्ट्स ड्रॉप करना है, तब जाके हम और कट मार सकते हैं। अब ध्यान रखना है कि हमारा जो दूसरा कट होगा ऊपर में यही होगा, ठीक है। तो हमारे दोनों कार्ड अभी भी जगह पे हैं और हमने अपने दर्शक को दिखाने के लिए कार्ड की पीस भी कर दी है, कट भी मार दी है, बट कार्ड हमारे जगह पे ही है, देख सकते हो आप लोग, कार्ड जैसे कि वैसे ही है। अब आपको क्या करना है, यहाँ ड्रॉप करवाना है। ध्यान रखना ये जो eight of sorry ten of clubs है ये जाएगा सबसे पहले, आपको ऐसे में करना है, तो ये जाएगा सबसे पहले, ठीक है, ऊपर रहेगा। आपको बोलना है कि मैं कार्ड इस प्रकार से ड्रॉप करूंगा और आप कहीं भी स्टॉप बोलना, ठीक है।
जी।
तो आप बोलना स्टॉप, ओके।
स्टॉप।
तो ये रैंडम कार्ड कोई भी हो सकता है, इससे कोई मतलब नहीं है, वो कहीं भी स्टॉप बोले उसकी मर्जी, वो जहां उसका मन करे दर्शक का वो वहां स्टॉप बोल सकता है, हमें उससे कोई लेना देना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब हमारा क्या हो गया, ये जो टेन ऑफ क्लब्स है ये सबसे नीचे आ गया, तो नीचे आ गया। अब हमें ये पर्ची उठानी है एट ऑफ हार्ट्स की, जो हमारा यहाँ पे है, देखो एट ऑफ हार्ट्स, और ये पर्ची उठानी है और दर्शक को बोलना है कि ये आपका चुना हुआ कार्ड है। हम क्या करते हैं, इसके ऊपर जो है अपना एक प्रेडिक्शन रख देते हैं। ये प्रेडिक्शन रखने के बाद हमें क्या करना है, एट ऑफ हार्ट्स का जो कार्ड है ये इसके ऊपर रख देना है, और ये पर्ची भी एट ऑफ हार्ट्स की ही है, देखो, और हमारा ये एट ऑफ हार्ट्स भी आ गया इसके ऊपर, ठीक है। पहला गेम तो हमारा हो गया। अब दूसरे बार हमें दोबारा बोलना है, और ये रैंडम कार्ड होंगे, इनसे हमें कोई मतलब नहीं होगा, ये को, ये अलग-अलग कार्ड है सभी, तो हमें दोबारा बोलना है कि हम ऐसे ड्रॉप करेंगे, आप कहीं भी स्टॉप बोलना।
स्टॉप।
मान लो आपके दर्शक ने यहाँ पे स्टॉप बोल दिया तो उसे कोई मतलब नहीं, और आगे भी डाल सकते हैं क्योंकि ये सभी रैंडम कार्ड होंगे, इनसे हमें कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे स्टॉप बोला, सपोज दैट यहाँ पे स्टॉप बोला। अब हमें ये जो टेन ऑफ क्लब्स है, दर्शक को बोलना है कि ये आपका चॉइस किया हुआ कार्ड है, हम इसके ऊपर अपना कुछ प्रेडिक्शन रखते हैं, ठीक है। और अब क्या करना है, ये जो देखो है ना ten of clubs, ten of clubs, तो ये यहाँ पे रख देना है और इसके ऊपर अपना पूरी डेक को डाल देना है। अब दर्शक को बोलना है कि आपका कार्ड, अभी देखो हमारा प्रेडिक्शन और आपका चॉइस किया हुआ कार्ड सेम ही होगा, जबकि हमने अपना प्रेडिक्शन पहले बोल दिया था। हम दर्शक के सामने डेक को ऐसे रखेंगे, ऐसे खींचेंगे, तो उनका जो चॉइस किया हुआ कार्ड है वो हमारे प्रेडिक्शन के साथ में आ जाएगा। देखो टेन ऑफ क्लब्स एंड, तो दोस्तों ये थी इसकी मैजिक ट्रिक। आई होप कि आपको ये पसंद आई होगी, सीख चुके होंगे आप। अगर आपको अभी तक समझ में नहीं आई है कि ये कैसे हुआ तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें यार, चैनल को सब्सक्राइब फ्री में होता है यार, इस काम करके ही जाएं हमारे लिए, और वीडियो को लाइक करके ही जाएं, ठीक है। तो देख सकते हो इस प्रकार से ये मैजिक जो है होता है दोस्तों। सो दोस्तों आई होप आपको ये मैजिक ट्रिक पसंद आई होगी कार्ड की। अगर आपको मैजिक ट्रिक अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना यार हमारे लिए, वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जादू का अगर कोई भी सामान आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में नंबर होगा, स्क्रीन पे भी आ रहा होगा, यहाँ पे कांटेक्ट करके आप मैजिक का ए टू जेड प्रोडक्ट जो है परचेस कर सकते हैं। और हाँ, डिस्क्रिप्शन में एक नए चैनल की लिंक है Pahadi Lifestyle, वहाँ पे भी अपना प्यार एंड सपोर्ट दें। और मैं मिलता हूँ आपको किसी ऐसे इंटरेस्टिंग एंड कमाल की मैजिक ट्रिक वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।